हलो दोस्तों नमस्कार कैसे है आप सब मैं आचा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे दोस्तों आज वीडियो बस्टेंड बारी तो दुकान है यमारी उसी से सूट कर रहे है सुबह सुबह के लगबग पांच बजने को है दोस्तों आज इस वीडियो के मादम से आप सभी दोस्तों को देखने वाले दोस्तों को मैं छोड़ी बात पताना चाहता हूँ दोस्तों कि हम जितना पॉजटिव रहेंगे उतना ही दोस्तों हमारे анदर जो अछे विचार व toujours आते रहेंगे क्योंकि हमें समाज के अपने आज पास ही समाज के Amen कहें अच्छे जो हमारे पा आप देखते हैं मैं तो जावी मुझे मोका मिलता है थोड़ी मोटी सहयोग करने का अपने तनमंदन से कोशिच करता हूँ लेकिन ये सब आप जैसों के प्यार और आप जैसों के विश्वास से ही हो रहा है दोस्तों मैं कुछ नहीं कर रहा है लेकिन जो हमारे युवास आती यहां युवास आती और हमारे बाई बैन बड़े बुजरग जो हमें जितना भी हमें मोका मिलता है हम उनसे ज्ञान लेने की कोशिज करते हैं क्योंकि दोस्तों हम समाज के अंदर पॉजिटिव रहे कर कुछ भी हासिल कर सकते हैं लेकिन नेगटिव में हम कभी भी कुछ नहीं हासिल कर सकते हैं आप देखते भी हो वैसे पहले मैं वीडियो दोस्तों बनाता था कि यहां आप देख इधर वाली साइड देखोगे कि इन पोदों में शुबर शुबर पानी डालना क्योंकि सप्लाई जो आती है दोस्तों वो एक दिन तो आती है पुने चेरबर और अगले दिन आती है साथ मेरा स्कूल जाने का टेम हो जाता है लेकिन वाभी जाना जरूरी होता है क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि मैं मा अपने सभाई करमचारी के तोर पर सेवा दे रहा हूं देखो दोस्तों इनका जो अब इनमें पानी थोड़ा डाल दिया है और दूसरा तिसरा दिन जो लाइट चस रही वहां तक है लगबग 130 पोद्य है इन लगगी सिवा यानि की आपनी दुकान से जो आपके भाई गोलु जेसीवी की दुकान उससे सिरफ सो मिटर की दूरी बहा है दोस्तों वहां लग मैं समार देता हूं लेकिन इस से ज्यादा क्योंकि काम थोड़के भी दोस्तों हम जितना पोजिटिव रहेंगे उतना ही अच्छा है इसलिए मेरी आप सभी भाई बैनों से आजोड़कर रिक्वेस्ट है कि आप भी अपने आसपास जितना होसके समाज के परती हम अच्छा सोचेंगे तभी हम आगे बढ़ पाएंगे और समाज के अंदर अच् में अपने मकान है उनके अंदर सबने पूरी सचाई और इमांदरी के साथ सभाई की हैं और उन ने सजाए हैं लेकिन दोस्तों हमारे आसपा जो हमारे आंगनबारी केंदरों में या फिर हमारी अनाजमंडियों में या फिर और कोई भी सरकारी संस्तान है वहाँ हम सोच्वालियों की दसा देखते हैं वो बहुत खस्ता हालात में और उनके अंदर गंद स्वेड़ा होता है दोस्तों उसकी और ध्यान सभी का जाता है लेकिन कोई नहीं चाता कि उसके लिए कुछ अच्छा करें दोस्तों इसल इनका भी इंतजार होगा जरूर जल्द ही करेंगे धन्यवाद आप सब के परिवार खुश रहें और आगे बढ़ते रहें जैहिंग